नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से चैनल जॉब लाइकर में। आज मैं इस वीडियो में एक और वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं जो Punjab Water Resources यानी कि पंजाब में निकली है। जो भी जल विभाग है उसमें ये वैकेंसीज निकली है। घर घर रोज़गार योजना के तहत ये वैकेंसीज निकली हैं। जो वैकेंसीज का नाम है वो देखिएगा, एक पोस्ट है Company Secretary की, Tubewell Operator की दो सौ तिरपन पोस्ट है और Electrician की आठ पोस्ट है। कुल ये जो पोस्ट हैं दो सौ बासठ पोस्ट हैं। तो इनके बारे में मैं कंप्लीट डिटेल में आपको बताऊंगा कि आपकी क्या सैलरी रहेगी, किस प्रकार आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, उसकी कंप्लीट जानकारी दूंगा। तो सबसे पहले आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, वीडियो को LIKE शेयर ज़रूर कर देना और कोई भी आपका डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछना। देखिएगा, इसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म आपके इक्कीस फरवरी से इक्कीस फरवरी को एडवर्टाइजमेंट हुई है और इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म बाईस फरवरी से स्टार्ट हो गए हैं और जो लास्ट डेट है वो चौदह मार्च रहेगी आपकी, शाम पाँच बजे तक आप अप्लाई कर सकते हैं। फ़ीस के लिए आपको एक दिन एक्स्ट्रा दिया गया है, पंद्रह तारीख तक आप अपनी फ़ीस जमा करा सकते हैं। और जो एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी वो जनरल कैटेगरी के लिए हज़ार रुपये रहेगी, शेड्यूल कास्ट और S C S T candidate के लिए ढाई सौ रुपये रहेगी, एक्स सर्विसमैन के लिए दो सौ रुपये और जो भी फिजिकली हैंडीकैप कैंडिडेट है उसके लिए पाँच सौ रुपये फ़ीस रहेगी। और बैकवर्ड क्लास कैटेगरी के लिए आपकी ढाई सौ रुपये फ़ीस और ई डब्ल्यू एस के लिए भी ढाई सौ रुपये फ़ीस रहेगी। और देखिएगा, आप इंडिया के, नेपाल और भूटान के अगर रहने वाले हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और कैटेगरी वाइज मैं आपको अलग से बताऊंगा कि किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसीज हैं। देखिएगा देखिएगा कैटेगरी वाइज डिटेल देखिएगा पोस्ट की। Company Secretary की एक पोस्ट है, मेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और जनरल कैटेगरी के ये वैकेंसी है। और Tubewell Operator के लिए देखिएगा, जनरल के लिए जो मेल फीमेल देखिएगा, ये साइड मेल की है और इस साइड फीमेल की है। और जनरल के लिए टोटल 99 पोस्ट है, एससी कैटेगरी के लिए 50 पोस्ट है, बीसी के लिए 25 पोस्ट हैं, ईएसएम के लिए 33 और एचसीएफ यानी कि हैंडीकैप्ड के लिए दस पोस्ट हैं, स्पोर्ट्स के लिए दस पोस्ट आठ पोस्ट हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए पच्चीस और बैकलॉग एससी के लिए एक पोस्ट है। कुल दो सौ तिरपन ये पोस्ट है। और Electrician की पोस्ट देखिएगा, जनरल के लिए दो पोस्ट, एससी के लिए दो, बीसी के लिए भी दो एक पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस, ईएसएम और बैकलॉग एससी के लिए एक पोस्ट है। कुल आठ पोस्ट ये हैं और इसके लिए अठारह से सैंतीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं।
जो Company Secretary की पोस्ट है वो ग्रुप ए की वैकेंसी है। इसके लिए जो पे स्केल रहेगा आपका, जो स्टार्टिंग सैलरी रहेगी वो सैंतालीस हज़ार छः सौ आपका पे स्केल रहेगा, यानी कि सैंतालीस हज़ार छः सौ आपकी फर्स्ट सैलरी रहेगी। और इसके लिए क्वालिफिकेशन देखिएगा, आपके पास कोई भी डिग्री होनी चाहिए और member of institute of corporate secretary of India, इसके आप मेंबर होने चाहिए और आपके पास डिग्री इन लॉ या एमबीए में डिग्री होनी चाहिए और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास। जो Tubewell Operator की वैकेंसी है वो ग्रुप सी की वैकेंसी है और इसके लिए पे स्केल रहेगा बावन सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ, यानी कि आपकी जो स्टार्टिंग सैलरी रहेगी वो आपकी तकरीबन उन्नीस नौ सौ प्लस जो भी आपके अलाउंसेज हैं वो मिलाकर आपकी जो फर्स्ट सैलरी रहेगी वो चौबीस हज़ार अप्रोक्स आपकी सैलरी रहेगी। इसी प्रकार Electrician की भी सैलरी इतनी ही रहेगी। जो Tubewell Operator है उसके लिए आप टेंथ पास होने चाहिए, टेंथ में आपके पास पंजाबी लैंग्वेज होनी चाहिए और दो साल के लिए आईटीआई डिप्लोमा होना चाहिए Electrician ट्रेड में। जो Electrician के लिए जो वैकेंसीज हैं उसमें आप ट्वेंथ टेंथ पास होने चाहिए और टेंथ में आपके पास पंजाबी लैंग्वेज होनी चाहिए और दो साल का आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए इलेक्ट्रिकल ट्रेड में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि आपका जो रिटन एग्ज़ाम होगा वो किस प्रकार होगा। देखिएगा, Company Secretary के लिए आप देख लीजिए टॉपिक वाइज इतने इतने क्वेश्चंस आएंगे, टोटल सौ क्वेश्चन आएंगे और सौ नंबर के ही ये क्वेश्चंस होंगे। Tubewell Operator के लिए आपके पास इन इन टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और सौ क्वेश्चन ही इसमें होंगे और सौ नंबर के क्वेश्चन इसी के लिए होंगे। और Electrician के लिए आप टॉपिक वाइज देख सकते हैं, सौ क्वेश्चन होंगे, सौ नंबर के क्वेश्चंस होंगे। और जिन कैंडिडेट के जो इक्वल मार्क्स हो जाते हैं तो उनके लिए जिस कैंडिडेट की एल्डर इन एज, यानी कि जो अगर दो कैंडिडेट के सेम मेरिट लिस्ट में सेम नंबर है तो जो छोट जो जिसकी उम्र कम होगी उसको हाई मेरिट लिस्ट मिलेगी, यानी कि उसका सिलेक्शन कंसीडर किया जाएगा। इसके लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, तो इस जिसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अगर आपका कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लेना। और ये थी वीडियो, तो चैनल पर अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें। धन्यवाद।